Hello दोस्तों, आज की बुक समरी है हमारी wabi sabi. इस समरी की शुरुआत हम एक कहानी से करते हैं। इस बुक की ऑथर beth kempton एक बार जापान के हाइट ताकायामा के बाथ हाउस में गई, जहां उन्होंने एक बड़े शेयर टब में एक घंटा नहाने के लिए तीन यूरो यानी चार सौ बीस येन दिए। वहां के रूल्स को फॉलो करते हुए बेथ ने अपने सारे कपड़े उतार कर उन्हें लॉकर रूम में रख दिए। एक प्लास्टिक की चप्पल के अलावा उनके शरीर पर कोई कपड़ा नहीं था। बाथ हाउस के अंदर भाप ही भाप थी। यह नहाने की ऐसी जगह थी जहां औरतें बाल्टी और डीपर का यूज़ करके नहा सकती थी। बाथ हाउस के अंदर लगे शीशों को देखकर बेथ हैरान हो गई। दो साल पहले प्रेगनेंसी की वजह से अपने शरीर की बढ़ी हुई चर्बी को देखकर वह अनकंफर्टेबल महसूस करने लगी। जब बेथ अपने बाल धो रही थी तो उनकी नज़र कमरे में दूसरी औरतों पर पड़ी। वे सभी अपनी उम्र और अपने शरीर के आकार की परवाह किए बिना पूरे कॉन्फिडेंस से नहा रही थी। वे सभी अपने काम में इतनी बिजी थी कि किसी ने बेथ की तरफ देखा तक नहीं। वे ना तो अपने साइज को लेकर और ना ही अपने रंग रूप को लेकर शर्मिंदा महसूस कर रही थी। बेथ ने देखा कि एक बूढ़ी औरत जकूजी में अपने पैर डुबो रही थी। दो दोस्त आपस में हंसकर बातें कर रहे थे और एक माँ अपनी जवान बेटी के साथ नहा रही थी। यह सब देखकर बेथ ने सोचा कि इससे उस लड़कियों का कॉन्फिडेंस कितना बढ़ जाएगा। वेस्टर्न कंट्रीज़ में लड़कियों को परफेक्ट दिखने के लिए उन पर प्रेशर डाला जाता है। उनका शरीर फिट हो, वह सुंदर दिखती हो, उनकी स्किन गोरी हो, तभी उन्हें सोसाइटी एक्सेप्ट करती है। यह ऐसे स्टैंडर्ड हैं जिन्हें बदलने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हमें इस बदलाव के लिए अब भी लंबा रास्ता तय करना होगा। हम खुद को अपनी कमियों के साथ वैसे ही स्वीकार करें जिसे हम हैं। यह wabi sabi का सबक है। यह ऐसी थ्योरी है जिससे लड़के, लड़कियां, औरतों और आदमियों का जीवन बदलने की ताकत है। wabi sabi का मतलब है कि लाइफ कभी परफेक्ट और परमानेंट नहीं होती। यह समरी आपको सिखाएगी कि अपनी खामोशी और दुख में सुंदरता और खुशियों के पल कैसे ढूंढना चाहिए। आइए चलते हैं हम इसके अगले चैप्टर की ओर। wabi sabi शब्द जापान की ऑफिशियल डिक्शनरी कॉजियन में आपको नहीं मिलेगी। वैसे तो वाबी और साबी दोनों शब्दों के लिए अलग अलग लंबे एक्सप्लेनेशन मौजूद हैं, लेकिन wabi sabi को मिलाकर कुछ नहीं लिखा गया है। यह कॉन्सेप्ट सिर्फ बोलचाल की भाषा में मौजूद है। यह जापानियों के दिलों दिमाग में जिंदा है, लेकिन wabi sabi का मतलब कभी कागज़ पर नहीं उतारा गया है।
wabi का मतलब है सिंप्लिसिटी यानी सादगी में सुंदरता। यह स्पिरिचुअलिटी और मटेरियल दुनिया से अलग होने को भी दिखाता है। साबी का मतलब है समय का बीतना। यह ग्रोथ या उम्र का बढ़ना, बुढ़ापा आना और फिर सब कुछ खत्म हो जाने दिखाता है। wabi sabi की शुरुआत चाय के फेस्टिवल और जैन बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई है। सोलहवीं सेंचुरी के दौरान जापानियों ने कई सालों के जंग और तबाही के मंजर का अनुभव किया था। वहाँ हमेशा सूखा पड़ता, आग लग जाती और कई तरह के नेचुरल डिजास्टर होते रहते। वहाँ बहुत ज़्यादा टैक्स लिया जाता था और बेहद गरीबी भी थी। समाज में इतना उथल पुथल मचा हुआ था कि आम लोगों को बौद्ध धर्म में शांति और सुकून का एहसास होने लगा। अमीर जागीरदार अपनी सभाओं में महंगे चाय के कप और बर्तनों का इस्तेमाल करते थे। तोयोतोमी हिदेयोशी, जो एक जाने माने जागीरदार और समुराई थे, उनके पास एक गोल्डन टी रूम था। टी सेरेमनी यानी चाय समारोह में जो क्रॉकरी रखी जाती वो सभी बहुत कीमती थी, जिन्हें चाइना से मंगवाया गया था। एक तरह से कहा जा सकता है कि जागीरदार टी सेरेमनी का आयोजन अपनी दौलत का बखान करने के लिए करते थे। वहीं सेन नो रिक्यू, जो एक बिजनेसमैन और टी मास्टर थे, वो टी सेरेमनी में क्रांतिकारी बदलाव लेकर आए, जिनके टी सेरेमनी में सादगी और सुंदरता थी। उन्होंने टी रूम का साइज छोटा कर आधा कर दिया और उसमें महंगे क्रॉकरीज की जगह सादे और सस्ते बर्तन इस्तेमाल किए जाते थे। रिक्यू के लिए टी सेरेमनी का मतलब था सारा इकट्ठा होना, प्रकृति की अहमियत समझना, उसकी खूबसूरती की तारीफ करना और उस पल में मौजूद रहकर आनंद लेना। उनका मकसद था चाय की चुस्कियाँ लेते हुए जीवन के बारे में सोचना। बाद में रिक्कू की चाय को वाबी चाय के नाम से जाना जाने लगा। वाबी शब्द को सिंपल टेस्ट के रूप में समझा जा सकता है। इसका एडजेक्टिव वाबिशी का मतलब है अकेला या गरीब होना। इसका वर्ब वाबिरू का मतलब है गरीब या निराशा। रिक्यू के टी सेरेमनी की वजह से वाबी को सादगी में सुंदरता के रूप में समझा जाने लगा। वाबी का मतलब है रियलिटी यानी हकीकत को स्वीकार करना। इसका मतलब है कि चाहे सिचुएशन कितनी भी मुश्किल क्यों ना हो, उसमें सुंदरता हो सकती है। वाबी का मतलब है मटेरियल दुनिया की उथल पुथल से दूर संतोष की भावना। इसका मतलब है विनम्र होना, कम खर्चीला होना या कम से कम चीज़ों को वेस्ट करना। इंसान के रूप में हमारी बेसिक ज़रूरतें ज़्यादा नहीं होती हैं, इसीलिए हमारे पास जो कुछ भी है उसके लिए हमें विनम्र, संतुष्ट और ग्रेटफुल होना चाहिए।
इसी तरह साबी शब्द का मतलब है अनोखा रूप और सिंपल स्टाइल है। इस शब्द का वर्ब शाबिरू का मतलब है नाश होना या उम्र का बढ़ना। साबी का एक मतलब है समय बीतने के साथ आने वाली सुंदरता और शांति भी है। एग्जाम्पल के लिए आपने किचन में रखी आपकी लेकिन कम चमकदार टेबल में भी आपको साबी मिल सकता है। लगभग सौ साल पहले जापानी लोगों की साइकोलॉजी को समझने के लिए इन दो शब्दों को एक साथ जोड़ा गया। ये किसी चीज़ या नज़ारे की सुंदरता के बारे में नहीं बल्कि एहसास के बारे में है। यह जापानियों के दिलो दिमाग में समाया हुआ है। एग्जाम्पल के लिए सत्तर साल की उम्र दराज औरत सेत्सुको ने wabi sabi के बारे में तब तक कुछ नहीं कहा जब तक इस बुक की ऑथर ने खुद उनसे इस बारे में जिक्र नहीं किया। सेत्सुको ने कहा कि wabi sabi उनकी पहचान का हिस्सा है। wabi sabi हमें याद दिलाता है कि जीवन बहुत छोटा है। wabi sabi आपको जीवन का यह लेसन देता है कि जब आप जीवन को अपने दिल की नज़रों से देखते हैं और एक्सपीरियंस करते हैं तो आपको जीवन अलग लगने लगता है। जीवन ना ही परफेक्ट है और ना ही परमानेंट। इस दुनिया में कोई भी चीज़ परफेक्ट नहीं है, यहाँ तक कि इंसान भी नहीं। wabi sabi हमें यह भी सिखाता है कि सिंप्लिसिटी में आपको सुंदरता, आराम और वैल्यू मिल सकता है। वेस्टर्न देशों में लोग wabi sabi शब्द का इस्तेमाल किसी नॉर्मल दिखने वाली कटोरी, पुरानी कुर्सी या दरार पड़ी हुई चाय के कप के लिए करते हैं, लेकिन जापानियों के लिए इस शब्द का मतलब डिज़ाइन या स्टाइल से कहीं ज़्यादा है। उनके लिए wabi sabi का मतलब है सिंप्लिसिटी और इम्परफेक्शन में सुंदरता देखना। हर इंसान के लिए wabi sabi का अलग मतलब होता है। एग्जाम्पल के लिए एक प्रोफेसर किसी पुराने मंदिर में wabi sabi महसूस करता है, जबकि एक सैक्सोफोन बजाने वाले को यह तब महसूस होता है जब वह कोई पुराने गाने बजाता है। एक बार दो जापानी स्टूडेंट्स ने अमेरिका में प्रेजेंटेशन दी। उनके एक अमेरिकन क्लासमेट ने उनसे पूछा कि क्या कोई भी wabi sabi सीख सकता है? इस पर जापानी स्टूडेंट ने कहा कि नहीं। उन्होंने कहा कि सिर्फ वो wabi sabi को एक्सपीरियंस कर सकते हैं क्योंकि वह जापानी है। इस बुक के ऑथर इस बात से सहमत नहीं है कि वह कहते हैं कि wabi sabi हम सबके लिए एक गिफ्ट की तरह है। यह आज के दौर में, खासकर सोशल मीडिया के ज़माने में हमारे लिए और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। आज सुबह जागने के साथ ही हम पर जैसे इंफॉर्मेशन की बौछार सी होने लगती है। हम ऐसे ऐड देखते हैं जो हमें बताते हैं कि हमें कैसा दिखना चाहिए, हमें क्या खाना चाहिए, कितना खाना चाहिए और कितना पैसा कमाना चाहिए।
ज़्यादातर लोग अपने जीवन को सुधारने की जगह दूसरों के जीवन में क्या चल रहा है इस पर अपना टाइम वेस्ट कर देते हैं। हमें दूसरों से कंपैरिजन करने और दूसरों से वैलिडेशन पाने की इतनी आदी हो जाते हैं, हम लाइफ के इम्पोर्टेंट मोमेंट्स पर ध्यान ही नहीं देते, बल्कि सेल्फी लेने में बिजी रहते हैं। उसके बाद हम वो पिक्चर सोशल मीडिया पर पोस्ट करके उन लोगों को लाइक्स और कमेंट का वेट करते हैं जो हमारे लिए असल में बिल्कुल इम्पोर्टेंट नहीं होते। हम सेलिब्रिटीज़ के पोस्ट देखते हैं और यह सोचकर जलन महसूस करते हैं कि शायद वह सच में ऐसे ही रहते हैं। यह सब करते हुए हम अपनी लाइफ की असली ब्यूटी को मिस कर रहे हैं। हमें दुनिया को अलग नज़रिए से देखने की ज़रूरत है। हमें और ज़्यादा पाने की इच्छा से दूर जाने की ज़रूरत है। हमें अपनी स्पीड कम करने की भी ज़रूरत है ताकि हम लाइफ के हर पल को एंजॉय कर सकें। हमें परफेक्शन के पीछे भागने के बजाय अपने इम्परफेक्शन के अप्रिशिएट करने की ज़रूरत है। wabi sabi हमें संतुष्ट रहना सिखाता है। wabi sabi का आइडिया है कि इंसान के पास सामान कम होना चाहिए और समझदारी और भावनाएं ज़्यादा होनी चाहिए। आप जितना कम झमेला पालेंगे उतना ही सुकून महसूस करेंगे। लोगों को कम जज कीजिए क्यों और माफ़ ज़्यादा। इम्परफेक्शन को एक्सेप्ट करने का मतलब ये नहीं है कि आपको अपने स्टैंडर्ड के लेवल कम कर देना चाहिए। इसका बस इतना मतलब है कि आप जैसे भी हैं खुद से संतुष्ट रहिए। wabi sabi आप जैसे हैं बिल्कुल वैसा रहने की आज़ादी देता है, जिसमें दिखावे के लिए कोई जगह नहीं है। wabi sabi के अनुसार आपको परफेक्ट होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी स्पीड कम कर रिलैक्स कर सकते हैं और जीवन की सादगी और सुंदरता को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। आइए चलते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर की ओर, सिंप्लीफाइंग एंड ब्यूटीफाइंग। पहाड़, जंगल और खेती वाली ज़मीन से जापान का अस्सी परसेंट हिस्सा भरा हुआ है। यही वजह है कि शहरों में बहुत भीड़ हो गई है। टोक्यो की कुल आबादी तेरह मिलियन है। स्टैटिस्टिक्स के अनुसार जापान में पर स्क्वायर किलोमीटर छह हज़ार लोग रहते हैं। इसीलिए जापानियों ने कम जगह में चीज़ें बनाने में महारत हासिल कर ली है। जापानियों और दुनिया के अनगिनत देश के लोगों के लिए हाल में कुछ सालों में क्लटर एक चैलेंज बन गया है। क्लटर यानी चीज़ों का अंबार जो यूं ही बेहक हुआ पड़ा है। इसीलिए इसमें बिल्कुल आश्चर्य की बात नहीं है कि मेरी कॉन्डो की book life changing magic of tidying up झट से एक इंटरनेशनल बेस्ट सेलर बन गई थी। हम जितना हो सके उतना कम से कम सामान रखने की और उसे पूरी तरह सफाई और परफेक्टली ऑर्गेनाइज रखने के लिए कोशिश करते हैं, लेकिन wabi sabi कहता है कि परफेक्ट जैसी कोई चीज़ नहीं होती।
हो सकता है आप इस बात से फ्रस्ट्रेट हो कि आपका घर वैसा नहीं हो सकता जैसा आप मैगजीन में देखते हैं। आप स्ट्रेस्ड हैं क्योंकि आप कम से कम सामान के साथ क्लटर फ्री लाइफ जीना चाहते हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं कर पाते क्योंकि आपके घर में छोटे बच्चे, पालतू जानवर हैं, आपका लाइफ स्टाइल बहुत बिजी है और आपको एंटिक और चीज़ें कलेक्ट करने का शौक़ है। तो चिंता मत कीजिए, wabi sabi के पास इसके लिए एक सॉल्यूशन है। वो है आपको पूरी भावना से सिंप्लिसिटी को अपनाना चाहिए। इसका मतलब है कि आप अपने घर को प्यार से डीक्लटर और ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि आपको परफेक्ट होना या कम से कम चीज़ों को यूज़ करने का रूल स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। इस आइडिया का मतलब है कि आपको अपने घर को साफ, सिंपल, पर्सनलाइज्ड और वेलकमिंग बनाना है। मैगजीन में दिखाए गए घर इतने परफेक्ट लगते हैं जैसे मानो वहाँ कोई रहता ही ना हो, लेकिन आपका घर ऐसा नहीं होना चाहिए। घर रहने की जगह है, किसी मैगजीन का कवर पेज या फोटोग्राफी का स्टूडियो नहीं। अगर आपका घर परफेक्ट नहीं है तब भी यह ज़रूरी है कि वह कंफर्टेबल हो और प्यार और खुशनुमा यादों से भरा हो। आप अपने घर में सिर्फ वो सामान रखें जो सच में आपके लिए मायने रखते हैं। अपने घर को डीक्लटर करने और दोबारा सजाने का कोई सही टाइम नहीं होता। आपको तब तक इंतज़ार करने की भी ज़रूरत नहीं है जब तक आपके पास काफ़ी पैसा नहीं आ जाता या आपके बच्चे बड़े नहीं हो जाते। इसके लिए आपको लंबे वेकेशन की भी ज़रूरत नहीं है। आप आज से ही अपने घर में wabi sabi अप्लाई करना शुरू कर सकते हैं। बस आपको कुछ रूल्स फॉलो करने की ज़रूरत है। आज ऐसी चीज़ें खरीदना बहुत आसान हो गया है जिनकी हमें सच में कोई ज़रूरत नहीं है। wabi sabi हमें सिखाता है कि हम जैसे भी हैं पूरी तरह से इनपरफेक्ट हैं, इसीलिए दूसरों के सामने कुछ साबित करने के लिए हमें ज़्यादा लग्जरी चीज़ें खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपना घर फिर से सजाने के लिए आपको नए फर्नीचर और दूसरी चीज़ें खरीदने की भी ज़रूरत नहीं है। आपके पास पहले से जो कुछ है आप उससे ही अपना घर सजा सकते हैं। wabi sabi स्टाइल में कोई सही या गलत स्टाइल नहीं है। आपको अपने घर को सुंदर और सिंपल बनाने के लिए किसी भी तरह के दिखावे की ज़रूरत नहीं है। इनपरफेक्ट होने में कोई बुराई नहीं है। आपका घर अगर वर्क इन प्रोग्रेस लगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं। Irregular, imperfect, humble, simple, natural, organic, sentimental, texture, शांत वगैरह, यह कुछ ऐसे शब्द हैं जो wabi sabi स्टाइल से घर डिज़ाइन करने को डिस्क्राइब करते हैं।
यहाँ तीन थीम है जो wabi sabi आपको अपने घर को फिर से सजाने के लिए बताता है। पहला है सिंप्लिसिटी। आपके पास कितने कपड़े या जूते हैं। हमारे मॉडर्न लाइफस्टाइल में उन सभी चीज़ों को खरीदना इतना आसान बना लिया है जिनकी हमें कोई ज़रूरत नहीं होती। डीक्लटर करना या जो चीज़ें काम की नहीं हैं उन्हें हटाना wabi sabi का ही हिस्सा है। ऐसा करने के लिए आप अपने घर के सामान को कैटेगरी में डिवाइड करके wabi sabi की शुरुआत कर सकते हैं। इनमें किताबें, खिलौने, जूते, चप्पल जैसी कई चीज़ें हो सकती हैं। किसी भी एक कैटेगरी को चुनिए और उससे जुड़े सामान को इकट्ठा कर एक जगह पर रखिए। एग्जाम्पल के लिए अपने घर में सभी जूते चप्पलों को इकट्ठा कीजिए। इनमें से जिन्हें आप यूज़ नहीं करते उन्हें आप बेच सकते हैं या दान कर सकते हैं, ताकि बचे हुए जूते चप्पल एक सेल्फ पर फिट हो सके। आपको एक ही दिन में पूरे घर को साफ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपके पास दोपहर में फ्री टाइम है, तो आप उस फ्री टाइम में एक कैटेगरी पर काम कर सकते हैं। अगले दिन आप दूसरी कैटेगरी चुन सकते हैं, लेकिन तब तक नहीं जब तक आप पहला काम ठीक से पूरा नहीं कर लेते। कोशिश करें कि आप अपने पेपर वर्क, म्यूज़िक, बुक्स और फ़ोटोज़ को डिजिटल बना लें। इससे काफ़ी जगह बच जाएंगी। आप अपने सबसे फेवरेट एक या दो फ़ोटो को दीवार पर टांग कर बाकी सबको अपने गैजेट में सेव कर सकते हैं। अगर आपके पास ऐसी चीज़ें हैं जिसके साथ आपकी भावनाएं जुड़ी हुई हैं तो आपको उनमें से एक चीज़ रखनी चाहिए, बाकी को निकाल देना चाहिए। इसके बजाय उन्हें अपनी यादों में ज़िंदा रखिए। एग्जाम्पल के लिए अगर आपकी माँ गुजर गई हैं तो उनके सारे कपड़ों और गहनों का अलमारी में रखने की जगह सिर्फ एक कपड़ा और गहना अपने पास रखिए और बाकी को दान कर दीजिए या बेच दीजिए। आपके दिल में उनका प्यार और मीठी यादें हैं, बस उन्हें संजोए रखिए। क्या आपके पास डेस्क पर पेपर का पहाड़ बना हुआ है? अगर हाँ, तो उन्हें तीन ग्रुप बनाकर ऑर्गेनाइज करें। किस पर सबसे पहले काम करना है, किसकी फाइल बनानी है या किसे फेंकना है। जिन पर सबसे पहले काम करना है यानी एक्शन लेना है वह सबसे इम्पोर्टेंट है। उन्हें पूरा करने के लिए टाइम निकालिए। फाइल करने के लिए पेपर्स वह होते हैं जो अभी तक ड्यू नहीं हुए हैं। आप उन्हें स्कैन करके डिजिटल फॉर्मेट में रख सकते हैं। लास्ट में फेंकने वाले कागज़ों को इकट्ठा करें और उन्हें डस्टबिन में डाल दें। wabi sabi का दूसरी थीम है स्पेस, यानी खुली और खाली जगह। आम जापानी लोग आर्किटेक्ट द्वारा डिज़ाइन किए गए घरों में नहीं रहते हैं, लेकिन वह सब जापानीज आर्किटेक्चर के सिंपल रूल्स को फॉलो करते हैं। वह रूल्स कुछ ऐसे हैं: साफ सुथरी खाली जगह, नेचर के कुछ एलिमेंट्स, लाइट और शेडो की समझ, कम में गुजारा करने का कॉन्सेप्ट, सुंदरता का भाव और सही मटेरियल चुनने की परख।
अपने घर में ज़्यादा जगह बनाने के लिए यहाँ कुछ टिप्स दिए गए हैं। किसी भी एक कमरे को चुनें और वहाँ से शुरू करें, जैसे कि आपका लिविंग रूम या बेडरूम। उस कमरे की दीवारों से और फर्श से सारा सामान हटा दें। जब कमरा पूरी तरह से खाली हो जाए तो सिर्फ वो चीज़ें अंदर रखें जो इम्पोर्टेंट हैं। जब आप उस कमरे में रहेंगे तो आप क्या फील करना चाहेंगे। अब अपने कमरे के लिए एक ऐसा रंग चूज़ करें जो आपकी आंखों को और आप आपको अच्छा फील कराएं। कमरे में सिर्फ काम के फर्नीचर को वापस रखें। कमरे को इस तरीके से अरेंज करें कि वहाँ खाली जगह रहे। एग्जाम्पल के लिए आपके बेडरूम में एक बेड, एक टेबल, चेयर और एक अलमारी काफ़ी है। आप दीवार पर कोई भी पेंटिंग या फोटो लगा सकते हैं। इससे आपके कमरे में काफ़ी जगह बन जाएगी। आप अपने कमरे की सजावट के पहले दिन से पड़ी किसी भी चीज़ को रिसाइकिल कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आपके पास कोई पुराना वेस्ट यानी पुराना वास यानी फूलदान है तो उसकी सफाई करें और फूलों से इसे सजाएं। आप एंटीक शॉप से भी कुछ सामान खरीदकर अपने कमरे की सजावट कर सकते हैं। अपने कमरे को सजाते वक्त कमरे में नेचर से जुड़ी चीज़ें रखें। इन महीनों में कौन से पौधे लगते हैं या किन पौधों पर फूल खिलते हैं। मौसम में आने वाला बदलाव भी wabi sabi कॉन्सेप्ट का हिस्सा है। यह समय के गुजरने और जीवन कितना छोटा है इस बारे में बताता है। नेचर हमें याद दिलाता है कि हमें इस पल में मौजूद रहना चाहिए और जब तक हो सके इसे संजोकर रखना चाहिए। नेचर यह wabi sabi का तीसरा थीम है। आप अपने घर को बांस, पत्थर, मिट्टी, मेटल, नेचुरल क्लॉथ और बेकार पड़ी लकड़ी का यूज़ करके सजा सकते हैं। आपको स्टोर में जाकर घर का सामान खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको छोटे बाज़ारों में या एंटीक सामान वाली दुकानों पर सस्ती और अच्छी चीज़ें मिल सकती हैं। आपको जो भी नेचर ने दिया है आप उसको रिसाइकिल करें, अपने घर को सजा सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप टेबल के ऊपर एक लकड़ी का कटोरा रखकर उसमें कुछ सूखी पत्तियां, शंख, बीज, पंख और ओक का फल रखकर उसे सजा सकते हैं। आइए चलते हैं हम अब अगले चैप्टर की ओर, accepting and letting go. Wabi sabi के एक बेसिक प्रिंसिपल में यह स्वीकार करना शामिल है कि लाइफ इम्परफेक्ट, इनकम्प्लीट और इम्परमानेंट है। wabi sabi हमें सिखाता है कि हमारे पास जो भी है हमें उसमें संतुष्ट रहना चाहिए, बदलाव को एक्सेप्ट करना चाहिए और फ्यूचर हमारे लिए क्या लाता है उसका खुले दिल से स्वागत करना चाहिए। बदलाव जीवन का नियम है। हमारे जीवन में सब कुछ बदलता है, चाहे वह हमारी इंटरेस्ट हो, attitude, relationship, health, career, finance और मौके, कुछ भी हो। कभी कभी कोई बदलाव एकदम अचानक ही हो जाता है और इम्पोर्टेंट होता है, तो कभी कभी ये धीमा और छोटा होता है। लाइफ में सब कुछ बदलता है, इसीलिए अपने पास्ट को पकड़ कर रखना और प्रेजेंट के बारे में स्ट्रेस लेना बेवकूफ़ी है। हम बम्बू यानी बांस के पेड़ से सीख सकते हैं। इसकी जड़ें मजबूत होते हुए भी यह बहुत लचीला यानी फ्लेक्सिबल होता है। जहाँ हवा बहती है बांस वहीं झुक जाता है, यह हवा को फॉलो करता है। इसी बीच इसके चारों ओर ज़्यादा बांस के पेड़ उगते हैं। अगर आप अपनी बात पर अड़े रहें और बदलाव का विरोध करते हैं तो आप जीवन में आने वाले चैलेंज से हार जाएंगे। लेकिन अगर आप सच्चाई को एक्सेप्ट करते हैं और आप दोबारा उठ सकते हैं। अतीत के बोझ तले दब जाना या अपने दिल के पछतावे और दोष जैसी भावनाएं महसूस करना नॉर्मल बात है, लेकिन जब ऐसा हो तो याद रखिएगा कि उस समय आपके पास इतनी नॉलेज, रिसोर्स और माहौल नहीं था जो आज आपके पास है। आपके पास उतना सेल्फ अवेयरनेस, हिम्मत, सपोर्ट और माइंडसेट नहीं था जो आज आपके पास है। इसीलिए अगर ऐसा हुआ होता या ऐसा नहीं हुआ होता के बारे में सोचने की कोई मतलब नहीं है। पास्ट अब बीत चुका है, चाहे आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहा हो या बुरा, आप इसे वापस नहीं ले सकते। इसीलिए पास्ट को जाने दें। आप अपने पास्ट के बारे में लिख सकते हैं या किसी प्रोफेशनल से अपने पछतावे, गलती और अकेलेपन के लिए मदद ले सकते हैं। अपना जीवन यहीं से और अभी से शुरू करें। यही पल आपकी बाकी के जीवन की शुरुआत है। इस समरी को सुनते पढ़ते समय आपको घड़ी की टिक टिक की आवाज़ सुनाई दे सकती है। हो सकता है आप बस या ट्रेन के सफ़र कर रहे हों, हो सकता है कि आप अपने टेबल पर बैठे हों और बाहर खिड़की से सूरज चमक रहा हो, और यह भी हो सकता है कि आप किचन में खाना बना रहे हो। समय गुजरता जाता है, जल्दी ही आप बस से उतर जाएंगे, आपकी चाय ठंडी हो जाएगी या चांद चमकने लगेगा। हम किसी भी एक पल में फंसकर नहीं रह सकते। wabi sabi हमें सिखाता है कि जब तक हमारे पास अच्छी चीज़ें हैं तब तक हमें उसकी कीमत समझनी चाहिए और याद रखना चाहिए कि बुरा वक्त भी जल्दी ही गुजर जाएगा। अगर आप स्ट्रेस्ड, परेशान और चिंता में हैं तो आपके शरीर में अंदर और बाहर क्या हो रहा है इस बात पर ध्यान दीजिए। लंबी सांस लें, अपनी भावनाओं को महसूस करें और ये जान लें कि आपका सारा दर्द दूर होने वाला है।
जब आप कई चीज़ों के कारण भारीपन महसूस करने लगें तो इस बात को एक्सेप्ट करें कि आप उस पल में इतना ही कर सकते हैं। एक ब्रेक लें, खुशी के पल में उस जगह को, आवाज़ को और उस खुशबू को एक्सपीरियंस करें और अपनी यादों में रखें। चलो अब संतोष और इनपरफेक्शन के बारे में बात करते हैं। क्योटो के रियाज जी मंदिर में एक पत्थर के वॉश बेसिन में यह शब्द लिखे हुए हैं, वेर ताडा तारू और शिरू, जिसका पोएटिक ट्रांसलेशन है मेरे पास वो सब कुछ है जो मुझे चाहिए। या वह इंसान जो अपने पास जो कुछ है उससे संतुष्ट हो वह अमीर है। ऑनलाइन या ऑफलाइन एडवर्टाइजमेंट हमें ऐसे परफेक्ट लाइफ दिखाते हैं जिसमें कोई नेगेटिव इमोशंस और स्ट्रगल नहीं होते हैं। हम जिन लोगों को एडवर्टाइजमेंट में देखते हैं उनके चमकदार बाल, बिना झुर्रियों की स्किन होती है और वह परफेक्ट दिखते हैं। वह अपने बड़े बड़े आलीशान घरों में आराम से रहते हैं, बीच पर घूमते हैं और अपने अमीर दोस्तों के साथ मिलते जुलते हैं। उनके इंस्टाग्राम पोस्ट उनके परफेक्ट डिज़ाइन किए गए घर, तमीज़दार बच्चे और फिजिकली फिट बॉडी को दिखाते हैं। हमें यह विश्वास दिलाया जाता है कि अगर हम नया मोबाइल, कार, बैग वगैरह खरीदते हैं तो हमारी लाइफ परफेक्ट हो जाएगी, लेकिन यह सब कोरी बातें हैं। एडवर्टाइज का रियलिटी से कोई लेना देना नहीं होता है। आप जो पिक्चर वीडियो देखते हैं उन्हें बहुत सावधानी से बनाया जाता है ताकि आपको यह महसूस हो सके कि अगर आप उस प्रोडक्ट को नहीं लेंगे तो आपके जीवन में कुछ कमी रह जाएगी। जैन बुद्धिज्म हमें यह सिखाता है कि जीवन, बीमारी, बुढ़ापा और मौत दुख के कारण है। जब हम इनसे बचने की कोशिश करते हैं तो हम सिर्फ अपनी तकलीफ को बढ़ाते हैं और अपने ठीक होने की क्षमता में देरी करते हैं। अगर आप इस दर्दनाक हकीकत को एक्सेप्ट करते हैं तो आपका मन शांत हो सकता है और आप उन सब परेशानियों से जीत सकते हैं जो जीवन ने आपको दिए हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आपको कोई गंभीर बीमारी हो जाती है तो आप इसे एक्सेप्ट करके अपने लाइफ स्टाइल को बदलना शुरू कर सकते हैं। आप किसी ऐसे डॉक्टर की मदद ले सकते हैं जो ट्रीटमेंट के ज़रिए आपकी मदद कर सके। हम परफेक्शन को कंप्लीट होने से जोड़ते हैं। अगर आप परफेक्ट का ऑपोजिट शब्द देखेंगे तो आपको खराब गलतियों से भरा हुआ, करप्ट और घटिया शब्द मिलेंगे। लेकिन हमें अपने दिमाग से इनपरफेक्शन के नेगेटिव मतलब को दूर करने की ज़रूरत है। इस बात को एक्सेप्ट करना कि हम इनपरफेक्ट हैं, इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि हम एवरेज हैं, बल्कि इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि हम एवरेज हैं, बल्कि इसका मतलब यह है कि हम जैसे हैं काफ़ी हैं।
आप सब कुछ नहीं जानते और आपको सब कुछ जानने की ज़रूरत भी नहीं है। आप जितना जानते हो वही काफ़ी है। आपके पास सब कुछ नहीं है और आपको उसकी ज़रूरत भी नहीं है। आपके पास जितना है काफ़ी है। आप हर किसी के लिए सब कुछ नहीं हो सकते और न ही होने की ज़रूरत है। अपने दिल की गहराइयों में देखो, तब आपको पता चलेगा कि आप खुद में काफ़ी हो। इनपरफेक्शन का मतलब हार मानना नहीं है। इसका मतलब है कि आपको लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए ऐसी किसी चीज़ खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं जो आपके लिए किसी काम की नहीं है। आप जैसे भी हैं उन लोगों के लिए बहुत कीमती हैं जो लोग आपसे प्यार करते हैं। परफेक्शन के पीछे भागना बंद करो और आज में जीने के लिए अपना पूरा जोर लगाओ। wabi sabi के अनुसार हम सभी कंप्लीट नहीं बल्कि वर्क इन प्रोग्रेस हैं। जिंदा होने का मतलब है आगे बढ़ना। आपकी सिचुएशन जैसी भी क्यों ना हो, आपको उसे एक्सेप्ट करना चाहिए और उसे हर सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए आपको उसमें एक्टिव रोल निभाना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए, मेरी शादी टूट गई, नौकरी भी चली गई, मैं अकेला हो गया, मेरे बिजनेस में बहुत उतार चढ़ाव चल रहा है, या मैं फिर से फेल हो गया, जो कुछ भी है, लेकिन मैं इससे भागूंगा नहीं और ना ही इस प्रॉब्लम्स को खुद पर हावी होने दूंगा। यह प्रॉब्लम्स जल्दी ही ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन इम्पोर्टेंट यह है कि अब मैं आगे क्या करने वाला हूँ या क्या करने वाली हूँ। नर्चरिंग रिलेशनशिप। टी रूम का दरवाज़ा बहुत छोटा बनाया गया था ताकि सभी मेहमान, चाहे वह अमीर हो या गरीब, उन्हें झुककर कमरे में आना पड़ता था। टी रूम में सब बराबर थे, सब एक दूसरे के प्रति दया रखते और एक दूसरे को समझते थे। वह खाने, चाय और इस पल के लिए शुक्रगुजार थे। टी सेरेमनी फोर प्रिंसिपल्स पर बेस्ड था। वाकई से काकू, जिनका मतलब है समानता, सम्मान, पवित्रता और शांति। समानता गेस्ट और होस्ट के बीच के शांतिपूर्ण और ड्रामा फ्री रिलेशनशिप को दिखाता है। इसे खाने, बर्तनों, मौसम और सेरेमनी में लोगों के मूड में भी देखा जा सकता है। जिस होस्ट ने टी सेरेमनी रखा है उसका सम्मान करते हुए गेस्ट बर्तनों को बहुत सावधानी से इस्तेमाल करते हैं। रिस्पेक्ट का मतलब यह भी है कि दूसरे लोगों को, चाहे वह अमीर हो या गरीब, उन्हें दया और नम्रता के साथ एक्सेप्ट करना। टी रूम के रास्ते में एक बगीचा आता है जहां मेहमान एक छोटे से बेसिन में अपने हाथ मुंह धोते हैं। बाहर के शोरगुल गंदे माहौल से वह टी रूम के पवित्र और शांति वाले वातावरण में चले जाते हैं। यह पवित्रता को दिखाता है। इस पवित्रता को आप टी सेरेमनी की सफाई और डिसिप्लिन में भी देख सकते हैं। साफ सफाई और डिसिप्लिन में भी देख सकते हैं।
पवित्रता का मतलब है मटेरियल चीज़ों या स्टेटस के साथ अटैचमेंट ना रखना। यह दूसरों के साथ भरोसा, परवाह और समानता का व्यवहार करना भी है। समानता, सम्मान और पवित्रता के लगातार प्रैक्टिस से शांति मिल जाती है। इसका मतलब है कि मुश्किल सिचुएशन में शांत रहकर सही तरीके से सोचना और सही एक्शन लेना। टी सेरेमनी के चार प्रिंसिपल हमारे रिश्ते को बेहतर बनाने में हमें गाइड करते हैं। अगर हमारे व्यवहार में दूसरों के प्रति समानता, सम्मान, पवित्रता और शांति होगी तो हमारे लाइफ में ड्रामा कम और मीनिंग ज़्यादा होगा। इस बुक की ऑथर beth kempton अपने पति से हमेशा परेशान रहती है क्योंकि वह रसोई के सिंक के पास गीला तौलिया छोड़ देते हैं। इसके बारे में वो उन्हें कई बार याद दिला चुकी है कि उन्हें गीले तौलिए को रेक पर टांगना क्यों याद नहीं रहता, ताकि वह कम गंदे और कम बदबूदार हो। लेकिन बेथ ने उन्हें अब बार बार समझाना छोड़ दिया। एक दिन बेथ ने देखा कि उनके पति ने रात का खाना बनाने के बाद गीला तौलिया एक बार फिर से बेसिन के पास छोड़ दिया था। उन्होंने बेथ से पूछा कि उनका दिन कैसा बीता। वह अपनी बेटियों के साथ खेल रहे थे और बर्तन भी धो रहे थे। बेथ ने सोचा कि गीला तौलिया एक छोटी सी चीज़ है, यह कोई वजह नहीं है अपने पति के साथ बहस करने की। उन्होंने अपने गुस्से को शांत किया और अपने पति की इस कमी को एक्सेप्ट कर लिया। बेथ ने अपने पति के गुणों और एक दूसरे के प्रति प्यार को ज़्यादा तवज्जो देने का फैसला किया। हमें हर किसी में अच्छाई ढूंढना सीखना चाहिए, यहाँ तक कि उन लोगों में भी जिन्हें हम पसंद नहीं करते। प्रॉब्लम्स यह है कि इंसान दूसरों के प्रति एक ऐसा सोच बना लेता है, इसे कंफर्मेशन बेस कहते हैं। हम किसी भी इंसान के अच्छे या बुरा होने का फैसला उससे पहली बार मिलकर यानी फर्स्ट इम्प्रेशन से ही कर लेते हैं। हम ऐसे सबूतों की खोज करते हैं जो हमारी सोच को सही साबित करे। इससे बचने के लिए हमें इस बेस के बारे में पता होना चाहिए और ऐसे सबूत ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए कि वो इंसान उतना बुरा नहीं है जितना हमने पहली बार सोचा था। चलिए दूसरों के प्रति काइंड होने के बारे में कुछ और बात करें। मैनचेस्टर मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी की एक स्टडी से पता चलता है कि ब्रिटेन में यंग लोग अकेलेपन से जूझ रहे हैं क्योंकि उन पर सक्सेसफुल होने का प्रेशर बढ़ता जा रहा है। टीनेजर फेलियर का डर, दूसरों को निराश करना, अलग महसूस करना, सोशल मीडिया पर कंपैरिजन एक्सपीरियंस करते हैं। हालांकि यह स्टडी यंग लोगों पर फोकस था, लेकिन हम देख सकते हैं कि एडल्ट्स भी इससे कैसे सफ़र करते हैं। उनके ऊपर best employee, number one salesman या प्रमोशन पाने का प्रेशर होता है। पेरेंट्स के रूप में होड़ होती है कि किसका बच्चा पहले चलता है या बात करना शुरू करता है, किसका बच्चा कंपटीशन जीतता है या एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स स्कोर करता है।
यह कहने की बात नहीं है कि हमें अपनी अचीवमेंट पर गर्व नहीं करना चाहिए। यह पॉइंट यह है कि अवार्ड और पहचान के बिना भी हम जी सकते हैं। हमें उसकी सराहना करनी चाहिए। अपने आसपास के लोगों से प्यार करें और उनकी रिस्पेक्ट करें, भले ही वो इनपरफेक्ट हो या अनसक्सेसफुल हो। उन्हें बताइए कि वह जैसे हैं उन्हें वैसे ही स्वीकार किया जाएगा, उन्हें ना रिजेक्ट किया जाएगा और ना ही जज किया जाएगा। उन्हें इस बात का भी एहसास कराइए कि हम उनके अपने हैं। समानता, सम्मान, पवित्रता और शांति का बहुत गहरा असर हो सकता है। अगर आप इन प्रिंसिपल के साथ मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन या चिड़चिड़े इंसान के साथ इंटरेक्ट करेंगे तो वो भी बदल जाएगा। बेथ ने इसे अपने एक्सपीरियंस से सीखा है। बेथ स्टूडेंट के रूप में जापान में कई सालों तक रही। वह वहाँ जापानी कल्चर पर रिसर्च करने के लिए दोबारा आई थी। जब वह अपने बच्चों की देखभाल कर रही थी और जाने की तैयारी कर रही थी, उसी समय उन्होंने नागानो में एक हॉट स्प्रिंग रिसोर्ट में अपनी बुकिंग करवाई। एक हफ्ते बाद बेथ रात भर की फ्लाइट और ट्रेन में लंबे सफ़र के बाद नागानो पहुंची। हॉट स्प्रिंग रिजॉर्ट के मैनेजर ने उनका स्वागत किया और उन्हें एक कप चाय दी। वह बहुत मिलनसार था। उसने बेथ से पूछा, आपके पार्टनर कहाँ हैं? बेथ अकेले ट्रेवल कर रही थी, लेकिन उन्होंने गलती से दो लोगों के लिए कमरा बुक करवा दिया था, वह भी बिना खाने के। यह जापान का रिवाज है कि हॉट स्प्रिंग में रिलैक्स करने के बाद लोग मास्टर शेफ द्वारा बनाए गए खाने का लुत्फ उठाते हैं। आप हॉट स्प्रिंग में सिर्फ स्विमिंग करने के लिए ही नहीं बल्कि वहाँ के लोकल लजीज खाने भी जाते हैं। रिसोर्ट के मैनेजर ने बेथ से माफ़ी मांगी और कहा कि शेफ को खाने का ऑर्डर पहले ही दिया जा चुका है। मैनेजर ने यह भी कहा कि वह चाहे तो सड़क के किनारे रेमन नाम की जगह पर डिनर के लिए जा सकती हैं, लेकिन बाहर बर्फ़ पड़ रही थी और वह जब वहां आए दूसरे मेहमान टेस्टी खाने का मज़ा ले रहे थे, तो बेथ बाहर नहीं जाना चाहती थी। बेथ ने एक्सेप्ट किया कि यह उनकी गलती है, उन्हें बुकिंग करते समय ध्यान देना चाहिए था कि डिटेल को भी ध्यान से पढ़ना चाहिए था। यह अजीब बात है कि बुकिंग सिर्फ कमरे में रहने के रिजल्ट दिखा रहा था, लेकिन गलतियां हो जाती हैं, हम चाहे कुछ भी करें। इसीलिए बेथ ने मैनेजर से माफ़ी मांगी। उन्होंने जापानी भाषा में बात की कि जो उन्होंने स्कूल में सीखी थी। उन्होंने अपना सिर झुकाया और कहा, प्लीज़ आप चिंता ना करें, यह सब मेरी गलती थी, मुझे बुकिंग करते समय ध्यान देना चाहिए था। मैं बेसब्री से नागानो में लजीज खाने का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन मैंने गड़बड़ कर दी। इस बात के लिए मुझे बहुत खेद है। हो सकता है यह उनके बात का करने का तरीका उनका विनम्र व्यवहार और बॉडी लैंग्वेज थी। शायद यह किसी विदेशी मेहमान का अनएक्सपेक्टेड रिएक्शन था जो उन्होंने नाराज़ होने की जगह माफ़ी मांगी। मैनेजर ने बेथ को वेट करने के लिए कहा और अपने ऑफिस में चला गया। जब वो वापस आया तो उसने बेथ से कहा कि उसके पास अच्छी खबर है, शेफ ने उनके लिए एक और स्लॉट जोड़ने के लिए हाँ कर दी है। इतना ही नहीं, मैनेजर ने यह भी कहा कि वह रात का खाना फ्री में खा सकती हैं। बिना किसी ड्रामे और स्ट्रेस के बेथ ने मैनेजर के साथ विनम्रता और दया का व्यवहार किया। जब वह अच्छा खाना खा सकती थी तो उन्होंने सोचा कि कैसे लोग आसानी से गुस्से में दूसरे को दोष देना शुरू कर देते हैं, कैसे हम परेशान और निराश हो जाते हैं, लेकिन कभी भी इस तरह के नेगेटिव इमोशन सिचुएशन को ठीक करने में मदद नहीं करते। जब आपको बहुत गुस्सा आता है और आप चिल्लाना चाहते हैं तो उस टाइम शांत होने में आपकी मदद करने के लिए यहाँ कुछ सवाल हैं। आप खुद से पूछें कि मैं सच में क्या महसूस कर रहा हूँ, मेरे गुस्से और निराशा की असली वजह क्या है। कभी-कभी जो हुआ या किसी ने क्या किया ये उस बारे में नहीं होता। हो सकता है आप किसी और चीज़ को लेकर डर, अकेलापन, दुख या गिल्ट महसूस कर रहे हैं। दूसरा सवाल यह है कि यह इंसान जो कह रहा है कि वह क्यों कर रहा है, यह इंसान कहाँ से है, उन्हें ध्यान से सुनिए और चीज़ों को उनके नज़रिए से देखिए, उन्हें समझने की कोशिश कीजिए। आखिर में आप अपने आप से पूछें, मैं क्या कहना चाहता हूँ, मुझे इन शब्दों को कहने की ज़रूरत क्यों महसूस हो रही है। अगर आप सिर्फ बहस में जीतना चाहते हो और दूसरों को दुखी करना चाहते हो तो आपको इसे और नहीं कहना चाहिए। इसकी जगह आपसी समझौता करने पर ध्यान दें। ज़िंदगी इनपरफेक्ट है, पर फिर भी कुछ पल ऐसे होते हैं जिन्हें हम परफेक्ट कह सकते हैं। यह कुछ ऐसे छोटे-छोटे पल होते हैं जो किसी खजाने की तरह होते हैं, जिन्हें हमें हर तरह से फील करना होता है, क्योंकि वह बहुत जल्दी गुजर जाती है। एग्जाम्पल के लिए, जैसे कि आप अपने बच्चे को पहली बार अपनी गोद में लेते हैं या फिर पहली बार रेनबो देखते हैं, वो परफेक्ट मोमेंट होता है। यह ऐसे पल होते हैं जिनमें हम पूरी तरह से डूब जाते हैं। हम उन्हीं पलों में रहना चाहते हैं। उस समय हम ना तो पास्ट के बारे में सोचते हैं और ना ही फ्यूचर के बारे में। हमारा पूरा ध्यान सिर्फ उसी एक पल में होता है जो हमें अच्छा लगता है, जिन्हें हम हमेशा याद रखना चाहते हैं और जो हमेशा हमें याद रह जाते हैं। जब हम फ्यूचर के गोल्स बनाने के बारे में सोशल मीडिया को ब्राउज़ करने में बिजी होते हैं तो हम इन पलों को और wabi sabi को एक्सपीरियंस करने की अपॉर्चुनिटी मिस कर देते हैं। हम अपने दिन भाग दौड़, परेशानी और किसी भी चीज़ पर ध्यान ना लगा पाने में बिता देते हैं। हमें अपना दिमाग और आंखें खोल के ज़िंदगी की सिंपल और नेचुरल ब्यूटी को देखना चाहिए। हमें परफेक्ट जॉब, घर, परिवार या किसी भी चीज़ के पीछे भागने या उसके बारे में सोचने के बजाय अपने प्रेजेंट में जीना चाहिए और अपने इनपरफेक्ट वर्ल्ड को पूरी तरह एंजॉय करना चाहिए।
यू एन के अनुसार जापान में दूसरे देशों के मुकाबले लोग ज़्यादा लंबी उम्र तक जीते हैं। दो हज़ार सत्रह में जापान में सड़सठ हज़ार लोग सौ या उससे ज़्यादा उम्र के थे। नागानो का एक गांव मात्सुकावा पूरी दुनिया में एक ऐसा गांव है जहां लोग सबसे ज़्यादा उम्र तक जीते हैं। मात्सुकावा के मेयर ने कहा कि उन्होंने इन सब के लिए कुछ खास नहीं किया है। यह उनकी किस्मत है कि उन्हें गांव की ज़मीन बहुत उपजाऊ है और वहां का माहौल भी बहुत अच्छा है। लोग खेतों में काम करते हैं और खाने की सभी सब्जियां उगाते हैं। वहाँ के लोग वॉक करते हैं, स्विमिंग और रेगुलर एक्सरसाइज भी करते हैं। वहाँ हेल्थ को लेकर बहुत अवेयरनेस है और बहुत सी हेल्थ की एक्टिविटीज़ भी की जाती है। वहाँ के लोग साथ मिलकर काम करते हैं और सोशल फंक्शन में भी इकट्ठे हिस्सा लेते हैं। मात्सुकावा में लोग लंबे समय तक जीते हैं और हेल्दी रहते हैं। एक दुकान में काम करने वाला शख्स आयुमी कहता है कि जब हम बहुत बिजी हो जाते हैं तो हम wabi sabi फील नहीं करते। हमें पता होता है कि हमें अपनी स्पीड कम करने की ज़रूरत है। हमें पता होता है कि ब्यूटी को अप्रिशिएट करने के लिए हमें सांस लेने और टाइम निकालने की ज़रूरत है। जब हम प्रेशर में या स्ट्रेस में होते हैं तो किसी भी चीज़ पर ध्यान नहीं दे पाते या फिर अपनी हेल्थ को अनदेखा करते हैं, तब भी हमें wabi sabi फील नहीं होता। wabi sabi का एक लेसन याद रखिए कि लाइफ परमानेंट नहीं है। जिनसे भी हम प्यार करते हैं या जो भी हमें चा, चाहते हैं वह हमारे साथ हमेशा नहीं रहेगा। शायद हम एक लंबी ज़िंदगी ना जिएं। टाइम बहुत कीमती है और जल्दी बीत जाता है। हमें अभी से ज़िंदगी के हर पल का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाना चाहिए और हर पल को अच्छे से जीना चाहिए। कानी सान नागोया में चौरानवे साल की औरत है। उनकी माँ और मौसी दुनिया की सबसे बड़ी उम्र वाली जुड़वा बहनें हैं। उनकी मौत एक सौ सात और एक सौ आठ साल में हुई थी। beth kempton कुछ वैल्यूएबल लेसन के लिए कानी सान में मिलने गई। कॉनी सान अपने डेली रूटीन को एंजॉय करती है। वह अपने परिवार की कब्र पर जाने के लिए साइकिल चलाकर जाती है। वह अपना खाना खुद बनाती है और नेचुरल इंग्रेडिएंट्स यूज़ करती है। कॉनी सान अपने बगीचे में सब्जियां उगाती हैं, हरा हचीबू को फॉलो करती है और जब उन्हें लगता है कि उनकी उनका पेट अस्सी परसेंट भर गया है तो वह और खाना नहीं खाती हैं। कॉनी सान कहती है कि अच्छा जीवन जीने के लिए हमें बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। आपके पास जो कुछ है उसकी सराहना करोगे तो आपको लगेगा कि आपके पास सब कुछ है और इसे उन लोगों के साथ शेयर करें जिन्हें आप प्यार करते हैं। उन चीज़ों के बारे में चिंता करना जो आपके पास नहीं है वह सिर्फ आपको दुखी ही करेगा। इसकी जगह आपको अपने जीवन की ब्लेसिंग्स पर ध्यान देना चाहिए।
और जो कुछ भी आप करते हैं उसमें अपना बेस्ट कीजिए। हमेशा खुश रहिए, उन चीज़ों के बारे में चिंता मत कीजिए जो सच में मायने नहीं रखती हो। हम सब सौ साल तक नहीं जिएंगे। अच्छा होगा कि हम इस फैक्ट को मान लें। यह एक ऐसा सवाल है जो आपकी ज़िंदगी को और ज़्यादा मीनिंगफुल बनाएगा। क्या होगा अगर आपको डॉक्टर कहे कि आपके पास सिर्फ एक और साल है जीने के लिए? आप अपनी प्रायोरिटी, काम और फाइनेंस में क्या बदलाव करेंगे? जब आप मौत की कगार पर खड़े होंगे तो आप अपने प्रेजेंट सेल्फ से क्या कहेंगे? जब आप मौत की कगार पर खड़े होंगे तो अपने आज के लाइफ स्टाइल के बारे में क्या सोचेंगे? इससे आपको एहसास होगा कि सच में आपके लिए क्या ज़रूरी है। यह आपको अपनी स्पीड कम करने और जो कुछ भी हो रहा है उसे महसूस करने में मदद करेगा। चलिए बात करते हैं बढ़ती उम्र की। एंटी एजिंग इंडस्ट्री हर साल दुनिया भर में तीन सौ बिलियन डॉलर कमाती है। बहुत से लोग anti ageing cream, makeup, supplements और जवान रहने के कई तरीकों के आदी हैं। लेकिन बढ़ती उम्र में क्या बुराई है? हम बूढ़े होने से बचने की कोशिश करते हैं क्योंकि हम इससे डरते हैं, लेकिन wabi sabi हमें बढ़ती उम्र को एक्सेप्ट करना सिखाता है। यह जीवन का एक नेचुरल हिस्सा है। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हम ज़्यादा समझदार हो जाते हैं और बुढ़ापा, बीमारी, मौत हमें याद दिलाती है कि हमें अपने जीवन में कुछ मतलब का काम करने के लिए अपने टाइम को सही तरीके से यूज़ करना चाहिए। लाइफ के अलग-अलग स्टेज से गुजरते हुए अपने शरीर, माइंड और भावनाओं में आने वाले बदलाव को एक्सेप्ट करें। हर स्टेज से कुछ सीखें, दूसरी स्टेज पर आसानी से आगे बढ़ें और बढ़ती उम्र के साथ अपना ध्यान रखें। हर छोटी चीज़ में खुशी ढूंढें, अपनी रोज़ाना की ज़िंदगी में सुंदरता को देखें, अपने अंदर ठहराव लाएं और डूबते हुए सूरज, तारे, हवाओं की तारीफ़ करें और उनकी कीमत को समझें। खाना बनाते हुए, गली में घूमते हुए, किताबें पढ़ते हुए या कॉफ़ी पीते हुए हर एक्शन को एंजॉय करें। अगर आप अपना नज़रिया बदलें तो घर का काम भी आपको मेडिटेशन की तरह लगेगा। याद रखिए कि हर छोटा पल भी मायने रखता है। इस समरी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सबसे पहले आपने wabi sabi का मतलब समझा। वाबी का मतलब है सादगी में सुंदरता और साबी का मतलब है समय का बीतना। wabi sabi हमें यह लेसन सिखाता है कि लाइफ इनपरफेक्ट और इनपरमानेंट है। दूसरा, आपने सीखा कि आप अपने घर को wabi sabi तरीकों से कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं। आपको नए फर्नीचर या सजावट का सामान लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको कम से कम सामान इस्तेमाल करने की ज़रूरत है।
अपने घर को प्यार से भरें, सामान से नहीं। तीसरा, आपने सीखा कि आपने अपने पास्ट को जाने दें और प्रेजेंट को स्वीकार करें। नेगेटिव इमोशंस और बुरे एक्सपीरियंस जल्द ही खत्म हो जाएंगे। बदलाव के लिए आपको फ्लेक्सिबल रहना चाहिए, रियलिटी को एक्सेप्ट करना और अपने अगले कदम पर ध्यान रखना चाहिए। चौथा, टी सेरेमनी के चार प्रिंसिपल्स के बारे में सीखा, जो है समानता, सम्मान, पवित्रता और शांति। अगर आप इन्हें अपने रिश्ते में अप्लाई करते हैं तो आपके जीवन में ड्रामा और स्ट्रेस कम हो जाएगा। पांचवा, आपने पलों को सजोकर रखना सीखा। अच्छे पल जल्दी गुजर जाते हैं। आप अपनी स्पीड कम करके और इसकी सराहना करने के लिए टाइम निकालना चाहिए। उन चीज़ों के बारे में चिंता ना करें जो आपके पास नहीं है। अपनी ब्लेसिंग्स के लिए थैंकफुल रहें और जो आपके पास है उसमें संतुष्ट रहें। उम्र बढ़ने के साथ सीखते रहें और ग्रो करते जाएं। wabi sabi ने आपको अपना नज़रिया बदलना सिखाया। wabi sabi के साथ दुनिया को देखना आपको ज़्यादा दयावान बना देता है और आपको दूसरों को माफ़ करना भी सिखाता है। इससे जीवन बहुत सुंदर और खुशहाल हो जाता है। आप wabi sabi को प्यार से भी जोड़ सकते हैं। यह प्यार नेचर के लिए, सुंदरता के लिए, दूसरे लोगों के लिए, अपने लिए और जीवन के लिए हो सकता है। उम्मीद है wabi sabi आपको इस भागदौड़ और मटेरियल दुनिया के तनाव को दूर करने में मदद करेगी। wabi sabi आपको अपनी स्पीड कम करने, नेचर के साथ जुड़ने और अपनी कमियों को एक्सेप्ट करना याद दिलाती है। हम आशा करते हैं कि आप हर चीज़ को आसान बनाने, इस बात पर ध्यान देने के लिए कि आपके लिए क्या मायने रखता है और जहाँ भी आप हैं वहीं खुश रहने के लिए इंस्पायर्ड हुए होंगे। इस समरी में आपके लिए अच्छी यादगार निशानी है। अपनी हथेली खोलें और हमारे गिफ्ट को इमेजिन करें। इस पल से आपको गाइड करने के लिए यह एक ओमामोरी या तावीज़ है। सामने की तरफ साची यानी खुशी लिखा है और पीछे लिखा है आप जैसे भी हैं वैसे ही बिल्कुल परफेक्टली इम्परफेक्ट हैं। धन्यवाद।